तो welcome guys WaRON GaMING की एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में, और आज के इस वीडियो में आपको देने जा रहा हूँ th 15 की एक ऐसी आर्मी जिसे भाई हर कोई बंदा कर सकता है। भाई ये सुपर आर्चर की आर्मी है जो कि इस टाइम बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चल रही है। लेकिन जो मैंने जो आर्मी बनाई है उसमें क्या है, मैं अपने उस सीसी में भी सुपर आर्चर लेता हूँ और अपनी आर्मी में भी सुपर आर्चर लेता हूँ। ऐसा कोई भी मतलब ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है अटैक कि किस तरह करना है, लेकिन बेसिक सा रूल है इसमें कैसे छोड़ना है, एक ही जगह से सारे के सारे छोड़ने। और इस आर्मी में का मैं आपको एक सिंपल सा मीन बता देता हूँ, जिसकी अगर आप मेरे इसमें लॉग में देखेंगे तो आप लोग देखेंगे जैसे कि ब्लिम्प जैसे फेल हो जाती है तो 49 पे फेल हो सकता है। अगर ब्लिम्प अच्छी जगह जाती है, अच्छी वैल्यू लेके आती है तो 100 100 भी लेके आ सकता है। टाइम फेल भी हो सकता है, 98 पे देख सकते हैं, 98 पर टाइम फेल, 80, 46 देख सकते हैं जैसे ब्लिम्प नहीं पहुंचती है। और नीचे का अगर स्टेट देखेंगे तो 100 मारा इसी आर्मी ने, फिर उससे नीचे, फिर उससे नीचे 100, फिर उससे नीचे 100, फिर 87, फिर 100, फिर 79, फिर 100। और देखिए सुबह जो मैंने अटैक किया उसमें 99 भी गया, क्योंकि भाई टाउन हॉल ही नहीं निकला, सारी की सारी चीज़ें जो थी वो खत्म हो गई टाउन हॉल पहुँचते पहुँचते तक। तो गाइस 20-25 दिन से वीडियो अपलोड नहीं हो रही थी, तो घर में एक दिक्कत आ गई थी, तो इस चक्कर में वीडियो अपलोड नहीं हो रही थी। लेकिन भाई आपसे रेगुलर वीडियो अपलोड होंगी, रेगुलर शॉर्ट अपलोड होंगे, तो चैनल पे आप लोग बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और व्हाट्सअप ग्रुप पे भी एक्टिव रहना भाई, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। साथ ही साथ अगर आपको हमारा क्लेन ज्वाइन करना है, लेवल 16 का हो गया हमारा क्लेन, तो मैंने यहाँ सारी की सारी चीज़ें दे रखी है और उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सबसे कम भाई जो टाउन हॉल होना चाहिए वो 13 होना चाहिए ज्वाइन करने के लिए, और जितने भी भाई बंदे वो 13 से ऊपर वाले हैं तो वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन भाई स्टार वगैरह अच्छे होने चाहिए, वॉर अटैक करने आने चाहिए। बहुत से बंदे होते हैं जिनका भाई एक भी स्टार नहीं होता भाई CWL के अंदर, तो भाई उन लोगों को भाई ध्यान से बोल रहा हूँ कि भाई ध्यान से रहना। तो आइए देखते हैं सबसे पहले एक ऐसा अटैक जिसे भाई मैंने किया था भाई एक दिन 3 घंटे पहले, और इस अटैक में भाई काफ़ी ज़्यादा मतलब मैक्स बेस था, जैसे कि आप लोग देखेंगे तो मैक्स बेस ज़्यादातर देख सकते हैं th14 का ज़्यादातर मैक्स है, th15 का ज़्यादातर मैक्स बेस है। जैसे कि इसमें आप लोग देखेंगे इस बंदे ने जो है भाई अपने दोनों के दोनों पॉइजन टावर भाई पास में ही लगा रखे हैं। एक पॉइजन टावर ये रहा और दूसरा शायद मुझे नजर नहीं आ रहा। साथ ही साथ मोनोलिथ भी मैक्स है और टाउन हॉल भी मैक्स है भाई, अपनी ईगल आर्टरी स्कटर भी मैक्स है। तो ये जो कंपार्टमेंट है सबसे ज़्यादा मैक्स है, तो हमें इसी कंपार्टमेंट को सबसे ज़्यादा डैमेज देना है। याद रखना सबसे पहले अपन लोगों को इस वाले अटैक में सबसे पहले एक लावा छोड़ना होता है, उसके बाद आपको ब्लिम्प छोड़नी है। ब्लिम्प छोड़ने के बाद आपको अपना जो पॉइजन वाला है, जो अपना इनविजिबल स्पेल है, उसको भाई क्लिक करके रख लेना, जहाँ पर ब्लिम्प करे वहाँ तुरंत डाल देना। अब जैसे कि स्लो मोशन में अगर आप देखेंगे तो आर्चर निकलती है, तो सबसे पहले आपको एक रेस डालना है, तो थोड़ी देर इंतजार करना है कि आर्चर वहाँ पर है कि नहीं। मैंने देख लिया आर्चर है, तो 2 क्लोन डाल के एक इनविजिबल डालना है। फिर आपको भाई नॉर्मल स्पीड से भाई अपने इनविजिबल डालते रहनी है, जिससे कि भाई कोई भी दिक्कत ना हो। जिस हिसाब से 4 सेकंड का इनविजिबल होता है तो उस हिसाब से डालते रहना। अब आप लोग यहाँ देख सकते हैं टाउन हॉल कितनी जल्दी निकले आया, वहाँ से पूरा का पूरा एक स्कैटर ईगल आर्टरी ज़्यादातर चीज़ अपन लोग निकाल देते हैं। अभी एक इनविजिबल और रह गया तो मैं एक इनविजिबल और डालता हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं बहुत ज़्यादा ही तगड़ी वैल्यू यहाँ से अपन लोगों को निकल के आ जाती है। यहाँ पर भाई लोग आप लोग देख सकते हैं कितनी तगड़ी वैल्यू अपन लोगों ने निकाल ली है। अब भाई इसका सीधा सा मतलब ये अपन लोगों को जितना कंपार्टमेंट चाहिए था भाई 26 या 25% का कंपार्टमेंट आपको निकालना है इस आर्मी से। उसके बाद आपको क्या करना है, साइड में ही आपको अपना एक गोलम या येटी पहले छोड़ के एक साइड से आपको देख लेना कौन सा कंपार्टमेंट ज़्यादा है, क्योंकि भाई जो उसकी रेंज होती है, जैसे कि आर्चर की रेंज है, जैसे कि अगर मैं इधर छोड़ूंगा तो ये देख सकते हैं ये वाली बिल्डिंग टूट चुकी है, तो जो उसके आर्चर के जो तीर होते हैं उनका कोई मतलब नहीं है। अगर इधर छोड़ूंगा तो देख सकते हैं वो पास होंगे, ईजिली पास होते रहेंगे, तो उन्हें दिक्कत नहीं होगी, आराम से वो तोड़ दिएंगे। तो मैं इसी साइड से अटैक चालू करता हूँ। एक आपको यहाँ पर बेबी ड्रैगन डालना है ताकि फनल के लिए, उसके बाद आपको एक AIT, फिर तीनों के तीनों AIT, जितनी भी आर्चर वगैरह वो पहले डालो, क्योंकि भाई अगर आर्चर पहले डालोगे तो वहाँ पर आपको ये जो हीलर्स हैं वो पहले आर्चर को हील करेंगे, तो यहाँ सारी की सारी आपको हील छोड़नी। अगर मैं हीरो की बात करूँ, हीरो में आपको कौन कौन से भाई पेट लेने हैं, तो किंग में आप लोग अपना फ्रॉस्टी रख सकते हैं, और भाई अपना भाई फ्रॉस्टी के साथ साथ अगर आप रखना चाहें तो ये जो बॉल तोड़ने वाला होता है उसे भी रख सकती है। क्वीन का फोइनिक्स बढ़िया है, और मैंने देख सकते हैं इसका फ्रॉस्टी रख लिया है तो अपना जो वार्डन है वो ग्राउंड पर चलेगा, इसलिए भाई बॉल तोड़ने वाला इसके साथ रख लिया। और डिग्गी भाई मस्त काम करता है भाई अपने आरसी के साथ, तो उधर भी कर सकते हैं आराम से। ये वाले हीरो आप लोग सूटेबल रहेंगे। बात करूं पॉइजन लिजार्ड वगैरह की तो उसमें इतनी दिक्कत नहीं होती है, क्योंकि भाई हीरो वगैरह का इसमें पता नहीं चलता कि वो कब हीरो निकल गया। अब देख सकते हैं 85 लेवल की भाई इधर क्वीन है, अब देखना कितनी जल्दी ये निकल जाएगी, अब ये पता भी नहीं चलेगा कि 85 लेवल की थी भी कि नहीं। यहाँ देख सकते 85 लेवल का पता चला कि है भी है कि नहीं। तो यहाँ जितने भी क्वीन वगैरह थी पूरा का पूरा निकल गया कंपार्टमेंट। अब आपको सबसे एंड में क्या छोड़ना भाई, सबसे एंड में भाई इसी साइड से डायरेक्शन से आपको जिसकी लग रहा है इधर बहुत कंपार्टमेंट बचा है भाई अपना डिफेंस का, तो उधर से आप आरसी छोड़ दीजिए। लेकिन मैं नहीं छोड़ता, मैं भाई अपना साइड की साइड में ही छोड़ता हूँ, जैसे आप लोग देखेंगे इसी साइड से आराम से भाई आरसी छोड़ देता हूँ। आप लोग पीछे से देख सकते हैं जितना कंपार्टमेंट निकलेगा उतना सही है। अभी यहाँ पर आर्चर क्वीन वगैरह देख सकते हैं अभी कितनी आर्मी है। ये जो आर्मी डैमेज होती रहती है उसे पीछे से हीलर हील करती रहती है, तो दिक्कत नहीं आती। अब देख सकते हैं हीलर कितनी सारी चीज़ों को हील कर रही है, आर्चर को भी कर रही है भाई, अपना फोइनिक्स को भी कर रही है। अभी दो दो हीरो की हील रह गई है और बेस में कुछ नहीं रह गया भाई, देख सकते हैं बेस ईजिली 3 हो जाता है। तो गाइस एक रिप्ले आप लोगों ने देख लिया, कैसा लगा आपको वाले रिप्ले बताना आप लोग। अब मैं आपको एक रिप्ले ऐसा दिखाऊंगा कि भाई फेल होने के चांसेस क्या रहते हैं भाई अपने इस अटैक के अंदर। तो जैसे कि जो 49% वाला ये दिखाता हूँ मैं आपको, पहले एक और नीचे भी है और एक और ऊपर भी दिखाता हूँ होता क्या है। जैसे कि अगर आप लोग देखेंगे ये बेस था मेरा, अब इस बेस में देख सकते हैं अगर मैं आर्टिलरी के ऊपर ले जाऊँ तो अभी मेरे को बहुत सारा परसेंटेज मिल जाएगा भाई। लेकिन भाई देख सकते हैं आप लोग आर्टिलरी के ऊपर आपको इसलिए नहीं है क्योंकि भाई पॉइजन है, पॉइजन इतनी जल्दी आर्चर को मारता है कुछ बुझे। जैसे कि अगर आपका एक सेकंड इनविजिबल लेट हो गया तो ये जो चीज़ है वो इतना डैमेज तो कर देंगे भाई कि उसे पूरा खत्म, मतलब पॉइजन इतना डैमेज तो कर देगा थोड़ी थोड़ी पावर पे, और बाकी बच्ची को उसे कसर ये पूरी कर देंगे। तो आप लोग देख सकते हैं, आप लोग जैसे कि मैंने यहाँ से डालता हूँ तो पॉइजन वहाँ पर भाई छोड़ देता तुरंत ही, और यहाँ पर देखना भाई स्लो कर देता हूँ, यहाँ पर आर्चर वगैरह जो निकलती है वो पता ही नहीं चलता कब खत्म हो गई। देख लो आर्चर बिल्कुल ही खत्म ही हो गई। मैं पॉइजन वगैरह डालता हूँ भाई, जो पॉइजन टावर था उसने पूरी आर्चर को ले ही गया अचानक। अब मैं देखता हूँ भाई आर्चर किधर गई, तो आर्चर थी नहीं वहाँ पर, क्योंकि पॉइजन टावर बहुत ज़्यादा डैमेज देता है। इसी चक्कर में बाकी का ये जो अटैक था ये पूरा का पूरा फेल हो गया। अब मैं इसमें बताऊँ वैल्यू कहाँ से निकालूंगा, फिर भी मैं जहाँ तक कोशिश करता हूँ एक आध स्टार निकालने की तो वो निकल आता है आराम से। तो उसी हिसाब से भाई अटैक को मैं आगे करता रहता हूँ। लेकिन मैं सोचता हूँ टाउन हॉल तक निकले आएगा, लेकिन भाई जो ईगल आर्टरी थी बहुत ज़्यादा ही डैमेज दे रही थी, स्कैटर था भाई, मोनोलिथ था भाई, एक मल्टी एक सिंगल इन्फर्नो था, तो काफ़ी सारी चीज़ें लग गई थी, प्लस पॉइजन टावर वगैरह भी था, तो बहुत ज़्यादा चीज़ें लग चुकी थी भाई टाउन हॉल के ऊपर। मैं सोचता 49 तक गया तो 50 हो जाए, लेकिन 50 होता नहीं है। तो ये तो कुछ ऐसे अटैक थे भाई कि पता नहीं चलता किस तरह से हो जाते हैं। अब मैं आपको तीसरा अटैक दिखाऊँ, एक लाइव अटैक भी करूंगा, लेकिन आप एक तीसरा अटैक देख लीजिए। ये एंड का पोर्शन दिखाता हूँ मैं आपको इसका। 4x speed में देखते हैं नॉर्मल सा अपना अटैक भाई मोनोलिथ के साथ दो इनविजिबल। अब देखिए एक क्लोन डालने के आपको ट्रिक देता हूँ, क्लोन हमेशा थोड़ा आगे डालिए, जैसे कि वॉल, जैसे कि मैंने डाला तो वॉल के ऊपर डाला था कि वॉल के इस साइड भी हो और वॉल के इस साइड भी हो, तो दोनों साइड जो अपनी आर्चर होंगे वो दोनों साइड डैमेज देंगे, ऐसे करके डाल सकते हैं। जैसे यहाँ से टाउन हॉल दूर था तो आप एक काम और कर सकते हैं, बीच में डाल देते, तो अगर एक आर्चर भी अगर क्लोन के अंदर आ जाती तो पूरे के पूरे हो जाते, तो उतना टाइम नहीं मिलता, दिमाग उस टाइम नहीं आता। आप देख सकते हैं यार कितना डैमेज अपन लोगों ने निकाल लिया था मोनोलिथ से लेकर हर चीज़ तक। नॉर्मल से अपना यूजुअल अटैक चालू करते हैं उसी साइड से ज़्यादातर, और देखते हैं कितना की कितनी वैल्यू निकल जाती है। अटैक आप लोग देख सकते हैं इजीली आराम से 3 लग रहा था भाई, हो जाएगा आराम से, क्योंकि भाई बेस में कुछ रह ही नहीं गया था। लेकिन एंड टाइम तक आते आते ये जो भाई अपना टाउन हॉल की जो रेंज है वो बढ़े आती है और भाई काफ़ी ज़्यादा डैमेज देने लगता है। फिर मैं सोचता हूँ भाई आर्चर क्वीन निकाल लेगी उतनी देर में, आर्चर क्वीन भी नहीं निकाल पाती है। तो इस तरह से भाई 99% पे भी आपका कुछ अटैक फेल हो सकते हैं। एक अटैक है लाइव करने का, तो मैं लाइव के लिए आपको आर्मी दोबारा दिखा, इस आर्मी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आप क्लेन में आएंगे मांगेंगे मुझसे तो आपको क्लेन के अंदर भी दे दूंगा। आर्मी में आप लोग क्या चेंज कर सकते हैं, जैसे कि आप ART की जगह भाई अपना मतलब इस वाले गोलम की जगह आप एक ART हटा के भाई अपना नॉर्मल वाला गोलम ले सकते हैं। लेकिन ये वाला गोलम मैं इसलिए लेता हूँ ताकि भाई कुछ चीज़ें फ्रीज हो जाएँ और थोड़ा टाइम मिल जाए इसे हील होने का। तो अटैक करते चालू, वैसे मेरे लाइव अटैक में बहुत गंदे अटैक जाते हैं, लेकिन फिर भी कोशिश करता हूँ कि ये वाला अच्छे से चले जाए। अब जैसे कि पहला वाला आप बेस देख सकते हैं, तो ये होने के लिए तो आराम से 3 हो जाएगा, यहाँ पर अगर छोड़ दूँ मैं तो आराम से, लेकिन भाई इसकी चीज़ें इतनी दूर दूर लगी हैं कि कोई फ़ायदा नहीं है उस चीज़ का कि भाई 3 करूँ उसको, तो कोई फ़ायदा नहीं है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए इसमें मैं अटैक क्यों नहीं करूँगा, आपको बताइए मैं अटैक क्यों नहीं कर रहा हूँ। अब देखिए इसमें जो भाई अपने एयर डिफेंस है, जैसे कि मैं लावा छोड़ूंगा तो एयर डिफेंस के पास जाएंगे, तो एयर डिफेंस बहुत ज़्यादा बाहर है, तो एयर डिफेंस के लिए भाई लावा वहीं रुक जाएगा, मेरी ब्लिम्प आगे जाएगी थोड़ी सी, तो वहाँ जाकर वो तुरंत फट जाएगी आगे आधे रास्ते में, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। और इनविजिबल जहाँ हो भाई, इनविजिबल टाउन हॉल के आसपास देख लीजिए थोड़ा कम कंपार्टमेंट होना चाहिए तो बेटर है। अब ये देख सकते हैं आर्टिलरी पीछे है, आगे बहुत कम कंपार्टमेंट है, तो कोई फ़ायदा नहीं। और बहुत ज़्यादा मैक्स बेस है भाई, थोड़ा अकल से अटैक करना, तो रश वाला ढूंढना। अब जैसे कि ये वाला बेस है, ये अच्छा खासा बेस है भाई, अपने अटैक करने के लिए अच्छा खासा बना रखा है इसने बेस। तो जो अपने लोगों को मेन मेन चीज़ें इसमें मिलनी चाहिए वो मिल जाएंगी, लेकिन इसमें लूट कम है इसलिए भाई अटैक नहीं करूँगा इस पर। देख सकते हैं 1 लाख 3 लाख लूट है। अब ये बेस मुझे अच्छा लगा क्योंकि भाई यहाँ पर देख सकते हैं एयर डिफेंस भी भाई है, और मेरा अगर ईगल आर्टरी तक पहुँच गई एक बार ब्लिम्प तो भाई मेरा काम बन जाएगा। तो सबसे पहले अपन लोगों का लेवल 3 का अपना लून आएगा, उसके बाद अपनी तीनों की तीनों चीज़ आ जाएंगी। एक बार मैं इनविजिबल पर क्लिक कर लेता हूँ, जहाँ तक अपनी आर्टिलरी जा पाएगी वहाँ तक जाएगी। उसके बाद मैं तुरंत यहाँ दबा देता हूँ, देख सकते हैं तुरंत ही तुरंत मैंने इसको दबा दिया। फिर एक बार एक ये दोनों के दोनों क्लोन, फिर एक इनविजिबल और। तो यहाँ देख सकते हैं अच्छी खासी अपन लोगों ने जितना भी एरिया था वो अपन लोगों ने निकाल लिया। अब डालते जाओ, जितना टाइम मिलता जाएगा उतने पे भाई डालते जाओ। यहाँ थोड़ी बाहर चली गई थी अपनी, तो उसको ध्यान से देख के करना। देख सकते हैं थोड़ी देर के लिए अगर क्लोन लेट हो जाए तो उसमें भी दिक्कत आ जाती है, तुरंत वो अपना जो अटैक वगैरह होते हैं वो चालू कर देते हैं। अब इसमें भी टाउन हॉल नहीं मिल पाया अपन लोगों को, लेकिन कोई बात नहीं, जितना एरिया मिलना था वो ज़्यादातर 19% की वैल्यू मिली, लेकिन अच्छी खासी वैल्यू थी, उसमें स्कैटर शॉट वगैरह काफ़ी आ जाते हैं। अब अटैक चालू करते हैं इस साइड से, अपना ये जो क्लोन है वो यहाँ से डालेंगे, सारी की सारी की सारी आर्चर इधर, अपना एक इधर, जैसे कि भाई जितनी भी चीज़ें थी वो लगने के लिए लग गई। एक ये, एक ये, वार्डन, किंग, क्वीन और चारों को चारों वॉल ब्रेकर आ जाएंगे आगे। तो ये जितना भी भाई फनल क्रिएट होना था वो हो चुका है। यहाँ से आराम से इजीली अपन लोग अटैक को चालू करते हैं। अब देखिए वॉल टूट गई, यहाँ से फनल भी क्रिएट हो जाएगा आराम से। अपना जो हीलर वगैरह है ये 4-5 अपनी आर्चर क्वीन बचा के रखना, जिससे कि भाई अपन लोग अलग अलग तरीके से ये निकाल सके। मैं यहाँ से छोड़ देता हूँ। अब उसके बाद अपन लोग किंग की हील अभी थोड़ी देर में देंगे, जैसे वो आगे जाएगा किंग की हील देते हैं और तुरंत भाई वार्डन की एबिलिटी देते हैं, जिससे भाई किंग की हील में होगा क्या, बच्चे जो होंगे उसके हील होते रहेंगे और उससे अपन लोगों को इतनी दिक्कत नहीं आएगी। अब यहाँ पर देख सकते हैं कितनी जो परसेंटेज की वैल्यू है वो निकाल देगी आराम से। तो क्वीन की जो भाई एबिलिटी है वो सही चल रही है अभी, वहाँ से सब लोग वापस आ गए। यही दिक्कत हो जाती है यहीं पर भाई टाउन हॉल लगा हुआ है, ये अच्छी बात है अपन लोगों के लिए। टाउन हॉल लगा होता है तो भाई अपन लोगों के लिए एक अच्छी बात होती है। अब यहाँ से देख सकते हैं मैं एक विजार्ड यहाँ छोड़ देता हूँ, एक यहाँ छोड़ देता हूँ, जिससे कि भाई दिक्कत ना हो एंड के अटैक के लिए। एक यहाँ छोड़ देता हूँ तो आराम से भाई ये जो इजीली 3 होने चाहिए वो 3 भी हो जाए। यहाँ पर टाउन हॉल लगा था वो मैंने देखा ही नहीं, तो टाउन हॉल अपना यहाँ से निकल चुका है। फिर मैं अपने चारों के चारों यहाँ से हीलर डाल देता हूँ, मतलब जो अपना हीलर सॉरी अपने आरसी था वो यहाँ पर डाल देता हूँ, डिप्लॉय कर देता हूँ। यहाँ से देख सकते हैं आराम से वैल्यू निकलती रहती है, जिससे कोई दिक्कत नहीं होती है। अभी देख सकते हैं भाई अपने जितने भी जीरो अपनी आर्चर थी वो सारी की सारी जिंदा है। 2 हीरो की एबिलिटी रह गई है। वार्डन अपना एंड में यहाँ मर चुका था, कहाँ मरा भाई अपना वार्डन यहाँ पर आके मरा है, क्योंकि ग्राउंड का वार्डन है तो भाई मरना तो पक्का है, थोड़ा आगे चलता है वो सब ट्रूपों के साथ चलता है। तो इस चक्कर में एबिलिटी देंगे भाई और यहाँ पर आराम से बूम 3 हो जाएगा ये वाला अटैक आराम से। तो ये वाला जो अटैक था आराम से 3 हो गया। आर्चर की उनकी एबिलिटी देंगे और पूरा का पूरा 3 हो गया। आप लोग देख सकते हैं मैंने जितनी भी आर्मी थी वो आपको पूरी की पूरी बता दी है। और भाई अब जो वीडियो वो रेगुलर आती रहेगी, उसकी चिंता मत करना, क्योंकि भाई घर में बहुत बड़ी दिक्कत आ गई थी, बहुत बड़ी। अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप पर ज्वाइन होंगे तो मैं बता दूंगा आपको क्या दिक्कत हुई थी। और गाइस अपना जो क्लेन है उसमें ज्वाइन होना मत भूलना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye see you.